नमस्ते, welcome to sangita fashion. आज जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये बहुत खूबसूरत ब्लाउज़ पीस है। इसकी साड़ी मेरे पास नहीं है, लेकिन ये जो ब्लाउज़ डिज़ाइन है ये हम ब्लाउज़ डिज़ाइन बनाएंगे। इसकी जो साड़ी है वो ग्रीन कलर की है। मैंने वो डिज़ाइन के लिए कपड़ा निकल कर साड़ी वापस दे दी थी। ये तो अब हम ये जो बड़ा ब्लाउज़ है वो बनाएंगे। थर्टी नाइन मेजरमेंट का ये ब्लाउज़ है। है ये चौदह इंच की हाइट के साथ ये ब्लाउज़ है। मैंने ये सिलाई मार्जिन के साथ रखा हुआ है। ये इसका आर्म होल सिक्स इंच है, शोल्डर सिक्स इंच है। ये और जो मैं ये शोल्डर पट्टी निकाल रही हूँ वो तीन इंच की है। ये तीन इंच की शोल्डर पट्टी के साथ आज हम गला बनाएंगे। और नीचे के साइड से गला पट्टी के लिए मैंने ये साढ़े छः इंच का आ, गला पट्टी ली हुई है और ये ढाई इंच स्क्वायर के साथ आज हम गले का आकार देंगे। ये मैंने ढाई इंच ये गला ये मेजरमेंट बड़ा है, इसका चेस्ट बड़ा है, उस हिसाब से मैंने ढाई इंच का रखते हुए ये गले का आकार दिया हुआ है। ये अब हम ये जो गले के आकार के साथ आज हम बाहर के साइड से डिज़ाइन बनाएंगे। वो डिज़ाइन इन मैं आपको ड्रा कर करती हूँ, वो डिज़ाइन किस इस स्टाइल से बनाएंगे हम, ये आज मैं आपको दिखा देती हूँ। ये जो वो दो दो इंच और एक एक इंच का मैंने अंतर लिया हुआ है, यहाँ पे तीन इंच का लिया हुआ है। ये यहाँ से दो इंच, यहाँ पे एक एक इंच और यहाँ पे साइड में जो हम वक्राकार बनाएंगे उसको तीन इंच का लिया हुआ है। कुछ इस तरह से आज हम गले का आकार बनाएंगे। तो वीडियो के एंड तक हमारे साथ बने रहिए और देखिए मैंने किस तरह से आज की ये डिज़ाइन ड्रा करके डिज़ाइन बनाया हुआ है। अब हम इसको कट कर लेंगे। ये कट करने के बाद बाद में आपको मैंने ये जो ब्लाउज़ डिज़ाइन बनाई है वो किस टाइप में और कैसे बनाई है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। वो अब नीचे के साइड पे ये अस्तर का कपड़ा रखेंगे और ऊपर के साइड ये ब्लाउज़ का फैब्रिक रखेंगे और इसको पिन से टक कर लेंगे। पिन से टक करने की वजह से क्या होगा कि जब हम हम ये सिलेंगे, अब ये सिल्क का कपड़ा है, सिल्क का कपड़ा अगर सिलने के लिए मशीन के नीचे रखा जाए तो इधर उधर सरक जाता है, तो वो इधर उधर ना सरके इस वजह से मैंने इसको पिन से इस इस तरह से टक किया हुआ है। अब हम इसको सिल लेंगे। तो गले का आकार जिस टाइप है मैं उसी टाइप से ये गले का आकार निकाल रही हूँ। अब ये निकालने के बाद नीचे के साइड से भी ये अस्तर और ब्लाउज़ के फैब्रिक के ऊपर ये टिप लगा रही हूँ इस, और फिर पिंस निकाल कर ये गले के आकार को छोटे छोटे कट्स देंगे ताकि हमारा जो गला है वो जिस तरह से हमने बनाया है उसी टाइप उभर कर आए और इसके ऊपर प्रेस टिप लगा रही हूँ। अब इसके अंदर मैंने पेपर पट्टी डाली हुई नहीं है तो मैं ये उंगली की मदद से अंदर और फंसा हुआ फैब्रिक निकाल कर उसको अच्छी तरह से प्रेस टिप लगा रही हूँ। अब ये बाहर के साइड से भी प्रेस टिप लगा लेनी है। जब हम ब्लाउज़ सिलने के लिए लेते हैं तो इस प्रेस टिप का उपयोग हो जाता है। उस वजह से एक काम करते वक्त ही इसका टिप लगाना भी ज़रूरी है। अब हाथों से प्रेस करके नीचे के साइड का ये प्रेस टिप भी लगा लेनी है। प्रेस टिप लगाने के बाद ये बाहर की साइड की भी प्रेस टिप लगा कर लेनी है। अब ये ये प्रेस टिप लगाने के बाद ये नीचे के साइड से जो टक्स ले रही हूँ वो शोल्डर के बीचों बीच है और शोल्डर के बीचों बीच टक्स नीचे तीन या चार इंच तक मैं नीचे का टक्स लेती हूँ। फिर ये साढ़े पाँच इंच की पीठ की डिज़ाइन के साथ अब मैं इसको थोड़ा सा लंबा कपड़ा लेकर ये डिज़ाइंस बना रही हूँ ताकि जब डिज़ाइन बनाने के बाद कपड़ा कम ना हो जाए या फिर डिज़ाइन कम ना पड़ जाए, आप इससे कम भी ले सकते हैं। देखिए इस तरह से फिर टिप लगाने के बाद पलटी करते हुए ये सेंटर को इस तरह से सुई और धागे के साथ चुन्नटे लेकर ये मनी बिठा लेना है। ये जो मनी है एक साइड से प्लेन है और एक साइड से गोलाकार है, तो आप इस तरह से भी मनी अब बाज़ार में बहुत आसान तरीके से मिल जाते हैं। तो आप इस तरह से भी ये इसको बिठाएंगे, हम इस टाइप से बिठाएंगे तो हम ये कम कर सकते हैं। अब मैं इसको जो डिज़ाइन बनाई थी हमने उसको ड्रॉ कर रही हूँ। तो एक एक इंच का ये डिज़ाइन लेके और फिर यहाँ से दो इंच का जो हमने नाप लिया था और साइड से तीन इंच का वो जो पहले दिखाया था मैंने उसी टाइप से ये नाप लेकर मैं इस तरह से डिज़ाइन बना रही हूँ। अब ये सेंटर लेके मैं पिन से इसको टक करके ये फिर इसको टिप लगा कर ले रही हूँ ताकि जब हम इसके ऊपर काम करें तो ये हिले ना। अब इस तरह से मैंने टिप लगाकर ये साइड के साइड का कट किया हुआ है। अब साइड के साथ हम इस तरह से कट कर लेंगे। कट करने के बाद आज जो ऊपर की साइड है वहाँ से हम, हम ये लेस लगाएंगे। अब जिस तरह से हमारे गले का आकार घूमता है उसी टाइप से हम लेस को पहले आकार में घुमाएंगे, फिर उसके बाद उसके ऊपर टिप लगाएंगे। तो ये ऐसे करने से ये हमारी जो लेस है वो बहुत अच्छी तरह से ये गले में बैठ जाती है और गले का जिस जैसा आकार हो उसी टाइप में ढल जाती है। अब हम ये दूसरे साइड भी, भी इसी तरह से प्लेन पट्टी जो लेस आती है वो लेस लगाएंगे और फिर उसके बाद हमने जो वो बो की डिज़ाइन लगाई थी उस डिज़ाइन को हम इस तरह से लेस के साथ बनाएँगे। इसके ऊपर लेस की टिप आएगी तो ये डिज़ाइन जो धागे निकलते हैं वो उस तरह से निकलेंगे नहीं, इसलिए डबल टिप अगर आप ऐसी डिज़ाइन बना रहे हो तो लेस के ऊपर डबल टिप ज़रूर लगाएँ ताकि जब लेस लगाए ऐसे बॉब डिज़ाइन में तो उसके धागे नहीं निकलेंगे। फिर ये इस यहाँ से भी उसको डबल टिप लगा लेने। अगर आपको मेरे ब्लाउज डिज़ाइंस और स्लीव डिज़ाइन पसंद आ रहे हो वो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thanks for watching.